तो हला दोस्तों कैसे हैं आप लोग मैं हूँ गुरोड स्वागत है आपका मेरे और आपके अपने चैनल कॉमेट को गाए पर दोस्तों आज की वीडियो में हम अल्टरा वेजीटो की स्टोरी को कॉंटिन्यू करने बारे हैं आज की वीडियो में हम देखेंगे कि अल्टरा वेजीटो के साथ डीमन रेल में क्या होता है अल्टरा वेजीटो की बहुत ही कमाल की स्टोरी को लिका है कॉल मी आर्थ ने और उनसे जोड़ी लिंक में ने चे डिस्किप्शन में दे दिये हैं तो जाएए और उन्हें अपना पूरा सपोर्ट दिखाएए दोस्तो आज की वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक शोटी सी रिक्वेस्ट अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना बिलकुल मिल भूलेगा और वीडियो को अपने दोस्तों की साथ शेयर पिजरू कीजिएगा जिन लोगों ने अब तक चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चानल को सब्सक्राइब कर ले ताकि उन्हें सारे की सारी वीडियो उस्टान डूटाइम बिलती रहे तो चेली दोस्तों बिलन देरी कर अपने वीडियो पर आते हैं लाच वीडियो के एंड में हमने देखा था कि वेजिटो डीमन ड्रैल में वीज की स्टाफ को समन करता है पर वहाँ पर वीजिटो कुछ समझ नहीं पा रहा होता और तभी उसे एक आवास आती है यह आवास बोलती है बेवकूफ इंजल आइटम्स डीमन ड्रैल में एक्सिस्ट नहीं कर सकती इस आवास को सुनके वेजिटो बिल्कुल चौक चाता है हम देखते हैं कि यह आवास किसकी थी यह आवास थी यामोशी की यामोशी और बूली दोनों ही वेजिटों के अंदर अभी में मौशी और बूली दोनों ही जादा खुश नहीं लग रहे होते क्योंकि वेजिटो लुसिफ की बातों में आ गया और प्रीश्ट के खिराफ लड़ाई को हार गया यामोशी बोलता है कि जैसे कि मैंने एक्सपेक्ट गया था तुमें एक बेवकूफ निकले और लुसिफ की बातों में आके हार गई मुझे लगा ही था कि चीजे अब कुछ साधा खराब होने वाली है जब तुमने मुझे ब्रूली और बागी सबी लोगों को ब्लॉक कर दिया जिसके बाद हम तुमसे बात भी नहीं कर पाई तुम केकर आट और वेजिटर की बाते सुन रहे थी ये इसी तरीके से है जैसे कि तुम अपनी खुद की बाते सुन रहे हो और अब देखो कि तुम उसकी वज़से कहां पहुच गए हो वेजिटरो को गुसा आने लग जाता है वो बोलता है कि अपना ये लेक्चर बंद करो और मुझे बताओ कि इस वक्त हम कहां पर है या फिर तुम बस चुप होकर बैठ जाओ या मुझे शांती से बोलता है बहुत बढ़िया अगर ये बात तुम्हें अभी तक और विस नहीं है तो मैं तुम्हें बता देता हूँ कि तुम इस वक्त डीमन रेल्म में हो तुमने और डूसिफ ने अपनी जगाहों को पूरी तरीके से बतर लिया है और जैसा कि उसके साथ कई मिले निया तक था तुम्हारे पास भी यहां से निकलने का कोई रास्ता नहीं है एटलीश जब तक नहीं जब तक तुम्हें यह नपता हूँ कि तुम्हें कहां जाना है और क्या करना है वो knowledge जो कि members of the five के पास है जो हमने पाई है अंगिनत mission करकी इन lower class demons को रोकने के लिए ताकि वो किसी भी तरीके से mortal realm का रास्ता ना डूब पाएं तब ही हम देखते हैं कि यामोशी के चैरे पे चाला की बरी हसी आ जाती है वो बोलता है कि अगर तुम्हें मुझसे वो information चाहिए तो पहले मुझे बाहर आने दो ब्रूली भी यामोशी की ये बास उनके थोड़ा सा है रान होता है वेजिटो गुस्ता होकर बोलता है कि अच्छा तो तुम ये चाते हो अगर ऐसा ही है तो मैं फिलहाल के लिए ऐसा नहीं करने वाला मैं उस बारे में खुद पता लगा लूँगा आखिर वो कितना मुश्किल हो सकता है पर तब ही एक दम से वेजिटो हैरान रचाता है जैसे ही वेजिटो यामोशी की मदद को मना करता है एकदम से उसे महसस होता है कि वहाँ पर कोई आया है वेजिटो देखता है कि उसके तरफ एक बहुत ही ताकत वर वीम बढ़ रही है और उचोक कर बोलता है कि आखिर ये क्या है इस वेजिटो देखते ही वेजिटो एकदम से अपनी अल्टरा इस्टिंट की फॉर्म में चला जाता है वेजिटो की तरफ बहुत तेजी से बढ़ रही है वेजिटो को आखिर वो लोग देखते हैं जिन्होंने वेजिटो पे हमला किया था वेजिटो बोलता है कि अच्छा तो तुम भाँ हो हम देखते हैं कि वेजिटो के आगे 6 लोग खड़े होते हैं वेजीटो अपने सामने खड़े हुए शक्स को देखके काफी हरान होता है वो बोलता है क्या? क्या वो? वेजीटो के सामने खड़ा हुआ शक्स उसे काफे साथ जाना पैचाना लग रहा होता है हम देखते हैं कि पांच डीमन्स के बीच में क्रीचर खड़ा होता है जो कि काफी कुछ फ्रीजा जनिम्बा और बूग की तरह लग रहा होता है हम देखते हैं कि बीच में खड़ा हुआ क्रीचर एक दम से हस्ते हुए बोलता है यहाँ पर कौन है? यहाँ पर है इस सेक्टर का डीमन एमपरर और एक नए महमान के तोर पर यह बहतर रहेगा कि तुम चल्दी से मुझे सही तरीके से पुकार ना सीख लो मास के लो थड़े वेजिटो बिल्कुल हरान रचाता है और बोलता है डीमन एमपरर्स उनके बारे में मैंने सुना है इतने सारे गौड्स और इंजलस ने वेजिटो को कितनी बारी डीमन एमपरर्स के बारे में बताया है तो वेजिटो को वही याद आ रहा होता है तब ही एकदम से वेजिटो हसने लग चाता है वेजिटो बोलता है कि कुछ सालों पहले शायद ये मेरे ले सुनना थोड़ा बहुत डराना होता पर इस समय तक मैं तुमसे भी बड़ी मचलियों से ठकरा चुका हूँ मुझे इस बात का पूरा विश्वास है कि एक समय पे मैंने तुम्हारी काइंड के सबसे बेस्ट यानि कि लूसिफ की पूरी ताकत को अपने शरीर में छेला है जिसे दा वन ट्रू डैवल भी कहा जाता है तुम मेरे लिए कोई जादा बड़ी दिक्कत नहीं हो बेवकूफ तुम बहतर रहेगा कि तुम मेरे रास्ते से हड़ जाओ और ऐसा भी नहीं है कि मैं यहाँ पर जादा लंबे समय तक रुकने का प्लाइन कर रहा हूँ वेजीटो की बात सुनके ये क्रीचर एक दम से हसने रख जाता है और बोलता है तुम लूसिफ के बारे में बोल रहे हो तुम बोल रहे हो कि तुमारे जैसे मास्क के तुकड़े ने एक समय पे लूसिफ की पूरी ताकत को इस्तमाल किया है मुझे इस बात पर विश्वास करने में थोड़ी दिक्कता रही है पर हाँ ये बात तो जरूर है कि मैंने अफवा सुनी है कि वो यहां से निकल चुका है तब ही डीमन एंपरर और देता है और अपने आस पास के पांचो डीमन से बोलता है कि तुम पाजो इस पे अटेक करो मुझे जूटे पसंद नहीं है तो चलो हम इसे मौका देते हैं कि ये खुद को प्रूव कर सके इसके साथ वो करो जो तुम करना चाते हो कभी हम देखते हैं कि डीमन एंपरर के ब्राबर में से पांच ओर डीमन से एकदम से ही गायव उचाते हैं ताकि वेजीटु पे अटेक कर सकी पांच ओर डीमन से ही वेजीटु को घेठ लेते हैं पर वेजीटू को उनसे कोई भी फरक नहीं पड़ रहा हूता उसकी नजर डीमन एंपरर पे फिक्स होती है वेजीटो अपने सामने खड़े हुए डीमन एंपरर की एनरजी को महसुस करने रचाता है और बोलता है कि चाहे लूसिफ कुछ भी था ये शक्स, ये चीच, काफी कुछ उसकी तरह ही सिमिलर है उसकी एनरजी उतनी ही डार्क फील हो रही है वेजीटो इसके बाद अपने पास कड़े हुए पांच डीमन की तरफ ध्यान देता है वेजीटो बोलता है कि एक समय था जब मैं फाइफ स्ट्रॉंग इस्ट का सामना कर रहा था और अब इन पांचों का सच में मुझे क्या दिन देखने पड़ रहे है वैसे मुझे बताओ कि डीमन के साथ क्या होता है जब वो मारे जाते हैं पांचों डीमन से एक साथ वेजीटो पे हमला कर देते हैं और बोलते हैं कि ये हम तुमें खुद पता लगाने देंगे वेजीटो अपने जगासे बिल्कुल भी नहीं हिलता और बोलता है बेवकूफो एक पल के लिए वेजीटो के एनरजी को डूडन रंकी हो जाती है वो एकदम से ही पावर अप करता है और सारे डीमन्स जहां पर ते वहीं पर रुक जाते हैं सिर्फ वेजीटो के एनरजी से ही सारे के सारे डीमन्स दर्द से कर रहा हुटते है तब इसी इन चेंज होता है और हम लोग कामे ल Prophet को देखते हैं हम देखते हैं कि हमारे Z Warriors अपनी फैमिलीस के साथ वहाँ पर gather हो चुके हैं तब ही हम डेंडे को देखते हैं डेंडे अपनी आखे बंद करके देख रहा होता है कि दर्थी पे अभी क्या चल रहा है डेंडे बोलता है ये तो बहुत पुरा है ये टीमन्स ये पूरी दर्थी पे फैले हुए हैं कोई भी कंट्री शेहर या गाउं सेफ नहीं है अभी तक जो मौते हुई हैं उनकी संख्या ओल्रडी मिलियंस में जा चुकी है मिश्टर पोपो चॉकर बोलते हैं अरे नहीं डेंडे इतने सालोसों में कामे के साथ काम कर रहा हूँ पर मैंने आज तक ऐ पे बीची जेत्ती बुरी नहीं थी तब ही हम हिट को देखते हैं हिट बोलता है कि धरती हमारी कलौती दिक्कत नहीं है ऐसा नहीं है कि ये सिरफ धरती पर हो रहा है ये पूरे मल्टि वर्स में चल रहा है लूसिव के इन डीमन्स से कोई भी नहीं बच पाएगा और हर सेक मल्य दिक्ते हैं कि धरती पर डीमन्स का कहर जारी होता है और लाको करोडों लोग मारे जा रहे होते हैं तब ही इस सारी तभाहे के बीच में हम देखते हैं कि एक टायम पोर्टल खोठा है और ये टायम मारे खोठा है सबी डीमस एकदम से इस टाइम पोर्टल की तरफ देखने लग जाते हैं और सबी बहुत सदा कन्फ्यूज होते हैं हम देखते हैं कि एकदम से ही पोर्टल के अंदर से काफ़ सारे सैयंस बाहर निकल कर आते हैं और ये सबी सूपर सैयंस होते हैं ये सबी एक साथ चिलाते हैं, कि वेजिटा रहे लिए, गोहान का में लुकाउट की एड़ से ये सब कुछ महसूस कर रहा होता है, और एक गम से हरान रजाता है, गोहान बोलता है ये एनरजीज, ये सेयंस हैं, नहीं, बलकि सूपर सेयंस हैं, पर कैसे, मुझे तो लगाता कि डैड और वेजिटा ही आखरी, गोहान एक दम से पीछे मुगा देखता है, वो समझ गया है कि उसे जो जवाब चाहिए, वो उसके नजदीक है, गोहान पीछे मुगे बार्डॉक, कि वेजिटा और रट के तरफ देखता है, गोहान पूसता है कि अब जब हमारे पास वो अरिवार का मिलना बाद में भी कर सकते हैं, फिलाल के लिए तुम्हारा सिरफ ये जानना ज़रूरी है कि हम यहाँ पर तुम्हारी दोस्त के तौर पर आये हैं, ना कि दुश्मन के तौर पर, हम यहाँ तुम्हारे पिता की बज़ा से आये हैं, वेजिटो, एक समय पर तु समय में पीछ आया हमारे टाइम लाइन में और वहाँ पर आकर उसने ना सिरफ मेरी जान बलकि हमारी पूरी प्रजाती की जान बचाई उसने अकेले ही उस फ्रीजा को हरा दिया वो भी मेरी आँखों के सामने और उसके बदले में उसने हमसे थैंक्स भी नहीं मांगा उसके बजाए उसने हमें वो नौलेज दी जो कि उसे कई दश्कों में मिली थी सूपर सेयन ट्रांस्वर्मेशन की ऐसी ताकत और ऐसी नौलेज जो कि हम लोग कभी अकेले पा ही नहीं सकते थे और इतने समय में मैंने उस नौलेज का पूरा फाइदा उठाया अब हमारे टाइम लाइन में कोई भी ऐसा अडर्ट सेयन नहीं है जो कि सूपर सेयन में ना बज़ा सकता हो हमारे टाइम लाइन में सेयन सबसे ज़ाधा ताकतवर और हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा डॉमिनेट बन चुके हैं पिगलो एकदम से कुछ नोटिस करता है और बोलता है कि काफी इंटरस्टिंग स्टोरी थी पर क्या तुमने अभी ये कहा कि वेजिटर तुमारी टाइम लाइन में आया था कैसे आखर ये पॉसिबल कैसे है हिट एकदम से ही किसी उजासे खाली जगापे देखने लग जाता है हिट बोलता है कि सच बताओं तो ये कितनी लंबी स्टोरी है कि मेरे पास तब पेशेस नहीं है कि मैं उसा रिपीट कर सकूँ और वैसे ये एक ऐसी स्टोरी है जो कि मेरा बताना सही भी नहीं रहेगा तो मैं इस स्टोरी को अपने आखरी रिन्फोर्समेंट्स पे छोड़ता हूँ जो कि बस यहाँ पर आने ही वाले हैं एकदम से ही फिट जहाँ पर देख रहा था वहाँ पर एकदम से दो शेडोस आने लग जाती है आखिरकार हम देखते हैं कि हमारे ही रोज कोकू और वेच्टा दशको बाद धरती पर आ चुके हैं धरती पर हमारे ही रोज की वापसी हो चुकी है पर दुनिया में एक बहुत बड़ा इवल बीन के साथ आया है गोकू और वेजिटा की वापसी के बाद उनके फैमिली इसका क्या रेक्शन होगा यह हम जानेंगे नेक्श वीडियो में क्योंकि दोस्तो आज की ये वीडियो यहीं पर खतम हुचाती है अगर आपने वीडियो यहां तक देख ली है तो नीचे कमेट कीजिए कोकू और वेजिटा लिटन्स तो दोस्तो अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कून भूलिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेर भी जरू कीजिएगा जिन लोग ने पितक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि उन्हें सारे के सारी वीडियो चाम डूटाएं मिलती रहें तो चलिए दोस्तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही मैं मिलता हूँ आप लोग अपनी नेक्श वीडियो के साथ अब तक के लिए बाई दोस्तो और थेंक्स वाचिंग